हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टू किंग इन किचेन, आज मैं आपके लिए बना रहा हूं पालक पनीर, पालक पनीर बनाने के लिए हमें कड़ा ही लेंगे, इसमें थोड़ा मखन डालेंगे, जब मखन पिकनला शुरू हो जाए हम उसमें डालेंगे कटेवे प्याज, प्याज को हम थोड़ी दे साटे कर लेंगे, जब प्याज थोड़ा पक जाए हम उसमें एक करेंगे लसन बारीकी सीखटेवे और दो हरी मिर्च, तभी हम तकरीबन 2 मिनित तक साटे कर लेंगे, और जब प्याज पक रहा हो तह हम तयार करेंगे स्पिनेश की प्योरी, इसके के लिए हम पालुक को थोड़ा बॉइल कर लेंगे और फिर इसे थंडे पाने में डाल लेंगे उसके बाद हम उसे अच्छी तरह मिक्सर ग्राइंडर में पीस करके उसका प्यूरिय बना लेंगे प्याज को जल्दी ही पकने के लिए हम उसमें डालेंगे नमक, नमक डालते ही प्याज जल्दी ही पकना शुरू हो जाएगा, फिर हम उसमें एड करेंगे टमाटर, यहां मैंने एक बड़ा टमाटर लिया, उसे छोटी किसमें काट लिया है, अची तरह मिक्स कर लेंगे, जब प्याज आँ टमाटर अची तरह पक जाए, उसे हम अंडा होने के लिए छोड़ देंगे, फिर उसी कडाही में हम एड करेंगे एक टेबल स्पूर मखन, फिर हम डालेंगे हल्दी पावडर, लाल मिर्च पावडर, नन्या पावडर, गरम मसाला पावडर, और जीरा पावडर, इस सारे मसाले डालने के बाद हम इसे अची तरह मिक्स कर लेंगे मखन के साथ, और फिर हम एड करेंगे इसमें स्पिनेच की प्यूरी, फिर जो हमने प्याज और टमाटर को पका के रखा था, हम उसे भी उसी मिक्सर ग्रेंडर में अची तरह पीस करके उसका भी प्यूरी बना लेंगे, अची तरह मिक्स कर लेंगे ताकि दोनों प्यूरी अच्छी तरह मिक्स हो जाए, फिर हम उस मिक्सी में थोड़ा पानी डाल करके उसका मसारा पूरा इसमें एड कर लेंगे, ताकि मसारा वेस्ट ना हो जाए, आपको इतनी गाड़ी ग्रेवी चाहिए आप उतना पानी आड कर सकते हैं, जब यह उबलना शुरू हो जाए हम इसमें आड करेंगे पनीर, आप पनीर को मैंने थोड़ा फ्राइ कर लिया है, आप चाहे तो कच्छा पनीर भी डाल सकते हैं, पनीर डालने के बाद हम इसे 2-3 मिन तक और उबलने देंगे, तो यह लगे दोस्तो हमारा पालक पनीर बनके रेडी हो गया है, आप इसे स्टीम राइस के साथ या रोटी के साथ भी खा सकते हैं, कर दूप्सμ微च कर फूपेट सुमास्, कर बादन प्रृट加भ, मैं दियू की खुंचे यूते सैप कर दो कर दूज कि हैं, इस प्रूब्rial गदड़ भूवेट पी खूबसोज स्टीम प्राइस काуется, हैंग बियू स्टै संटीम फॉॉषा बależy हो की साथ्जू पthme. is that you make permanent lifestyle changes in the way you cook, the way you live, and so you never gain back the weight that you have lost. So, without wasting any time, quickly join the group to get your free diet analysis done. Thank you.